इस प्रकार हम संख्याओं के तुल्य भिन्नों को विभाजन द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। हमें अंश और हर को एक ही संख्या से विभाजित करना होगा, जो संख्या एक से अधिक हो। अंश और हर को समान संख्या से विभाजित करें। तीस बटा साठ भाग दो बराबर पंद्रह बटा तीस। तीस बटा साठ भाग तीन बराबर दस बटा बीस। वैसे ही साठ बटा नब्बे भाग दो बराबर तीस बटा पैतालीस। साठ बटा नब्बे भाग तीन बराबर बीस बटा तीस। उसी प्रकार एक सौ बीस बटा एक सौ पचास भाग दो बराबर साठ बटा पचहत्तर। एक सौ बीस बटा एक सौ पचास भाग तीन बराबर चालीस बटा पचास। वैसे ही तीस बटा नौ सौ भाग दो बराबर पंद्रह बटा चार सौ पचास। तीस बटा नौ सौ भाग तीन बराबर दस बटा तीन सौ। उपरोक्त तालिका से हमें पता चलता है। उपरोक्त सभी तुल्य भिन्न हैं। क्या आप तुल्य भिन्नों की निम्नलिखित तालिका को पूरा कर सकते हैं? दो बटा तीन बराबर टिम्ब टिम्ब बटा छह बराबर छह बटा टिम्ब टिम्ब बराबर आठ बटा टिम्ब टिम्ब बराबर टिम्ब टिम्ब बटा पंद्रह। हाँ, उत्तर है दो बटा तीन बराबर चार बटा छह बराबर छह बटा नौ बराबर आठ बटा बारह बराबर दस बटा पंद्रह। आइए एक और उदाहरण हल करते हैं। हम तीन बटा पांच का तुल्य भिन्न ज्ञात करें। यहां पर हर बीस है। तीन बटा पांच बराबर टिम्ब टिम्ब बटा बीस। हम हर बीस कैसे प्राप्त कर सकते हैं? यहाँ चार से गुणा करके, इसीलिए तीन गुना चार बटा पांच गुना चार बराबर बारह बटा बीस। हमें अंश बारह मिलता है और हर बीस है। उत्तर है इसलिए तीन बटा पांच बराबर बारह बटा बीस। आइए एक और उदाहरण हल करते हैं जिनका अंश नौ होता है। तीन बटा पांच बराबर नौ बटा टिम्ब टिम्ब।
हम नौ का अंश कैसे प्राप्त कर सकते हैं? हाँ, तीन से गुणा करके। तीन गुना तीन बटा पांच गुना तीन बराबर नौ बटा पंद्रह। इसलिए तीन बटा पांच बराबर नौ बटा पंद्रह। भिन्नों की तुलना और ऑर्डरिंग अर्थात क्रमबद्धता। हम समहर भिन्नों की तरह आसानी से तुलना कर सकते हैं। हम लिखते हैं तीन बटा आठ, सात बटा आठ, पांच बटा आठ। उपरोक्त आकृति से हम जानते हैं तीन बटा आठ यह सबसे छोटा अंश है और वो छायांकित है। सात बटा आठ सबसे बड़ा अंश है, इसी कारण उसमें छायांकित बड़ा क्षेत्र है। इसलिए हम लिखते हैं कि यह भिन्न बढ़ते क्रम में है। तीन बटा आठ से बड़ा पांच बटा आठ से बड़ा सात बटा आठ। सबसे छोटा सबसे बड़ा। हम भिन्नों को उतरते क्रम में इस प्रकार लिखते हैं। सात बटा आठ से छोटा पांच बटा आठ से छोटा तीन बटा आठ, सबसे बड़े से छोटे तक। समहर भिन्नों के मामले में जहां हर समान होता है वहां अंश के अनुसार भिन्नों को क्रम दिया जाता है। आइए निम्नलिखित भिन्नों को उतरते क्रम में लिखें। पांच बटा तेरह, आठ बटा तेरह, सात बटा तेरह, एक बटा तेरह, तीन बटा तेरह, बारह बटा तेरह। सबसे बड़ा अंश चुने बारह बटा तेरह, उसके बाद आठ बटा तेरह, उसके बाद सात बटा तेरह, उसके बाद पांच बटा तेरह, उसके बाद तीन बटा तेरह और उसके बाद एक बटा तेरह, सबसे छोटे से सबसे बड़े तक। असमहर भिन्नों की तुलना। लेकिन मान लीजिए कि आपको निम्नलिखित असमहर भिन्न दिए गए हैं। सुनील ने वृत्त के आठ बटा दस भाग में रंग भरा है और मीरा ने वृत्त के तीन बटा पांच भाग में रंग भरा है। किसने अधिक भाग में रंग भरे हैं? हम अलग हरों की या असमहर भिन्नों की तुलना किस प्रकार करेंगे? तीन बटा पांच तथा आठ बटा दस। क्या हम उन्हें समहर भिन्नों में बदल सकते हैं? हाँ, हम हरों को समान कर सकते हैं। अब यह आसान है। तीन गुना दो बटा पांच गुना दो बराबर छह बटा दस। हम अंश और हर को समान संख्या गुणा करते हैं। छह बटा दस यह तीन बटा पांच से बराबर है। अब हमारे पास हर दस है। अब आठ बटा दस और छह बटा दस।
हर समान है, वह भिन्नों की तरह है। हाँ, हम इनकी तुलना समहर भिन्नों की तरह कर सकते हैं और समहर भिन्नों की तुलना किस प्रकार की जाती है यह हम जानते हैं। अब इन समहर भिन्नों की तुलना करना आसान है। आठ बटा दस बड़ा है छह बटा दस से, इसीलिए सुनील ने मीरा से अधिक रंग भरा है। आइए असमहर भिन्नों की तुलना का एक और उदाहरण लेते हैं। चार बटा सात और तीन बटा चार। चार गुना चार बटा सात गुना चार बराबर सोलह बटा अट्ठाईस। हर को अट्ठाईस से बदलने के लिए हम हर सात को चार से गुणा करें। अब तीन गुना सात बटा चार गुना सात, हम हर को चार को सात से गुणा करके हर को अट्ठाईस में बदलते हैं। पहले भिन्न के हर और अंश को दूसरे के हर से गुणा करें और इसी तरह हम दूसरे भिन्न के अंश और हर का गुणन करेंगे। इस पद्धति को क्रॉस गुणा या तितली विधि कहते हैं। समान हर 28 है। हम आसानी से समान हर के साथ इन दोनों भिन्नों की तुलना कर सकते हैं, 16 बटा अट्ठाईस और 21 बटा अट्ठाईस। इसलिए 16 बटा अट्ठाईस छोटा है 21 बटा अट्ठाईस से, इसलिए तीन बटा चार यह चार बटा सात से बड़ा है। तीन बटा चार बड़ा है चार बटा सात। हमने क्या सीखा? अंश और हर के गुणन से, विभाजन से समतुल्य भिन्नों को प्राप्त किया जा सकता है और इस गुणन या विभाजन के लिए जो संख्या इस्तेमाल होती है उसका समान होना आवश्यक है और वह संख्या एक से अधिक होनी चाहिए। पंद्रह गुना दो बटा बीस गुना दो बराबर तीस बटा चालीस गुणा करके तीस भाग दो बटा चालीस भाग दो बराबर पंद्रह बटा बीस विभाजित करके। स्वाध्याय। भिन्नों की तुलना कीजिए, छोटा अथवा बड़ा।